जय सिया राम। आइए पाठ को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम श्री राम की वंदना करेंगे, क्योंकि वंदना करने से ही Hanuman जी उपस्थित होते हैं और जिस कथा में Hanuman जी आ जाएं उस कथा को सफल समझिए। जय सिया राम। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर शिव सादि गौर भक्त वृंदा। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जय सिया राम। श्री रामचंद्र रघुपुंगव राज राजेंद्र राम रघुनायक राघवेश राजा धीराज रघुनंदन रामचंद्र दासो मध्य भक्त शरणागत अस्मि। सिया राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय जय सिया राम, सिया राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय जय सिया राम, सिया राम जय राम जय जय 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 राम, सिया राम जय जय सिया राम। हे राम मेरे राम, सिया राम जय जय राम, मेरे राम सीता राम, सिया राम जय जय राम। जय सिया राम। भरत शत्रुघ्न लक्ष्मण जी की जय हो, तुलसीदास जी की जय हो, वाल्मीकि जी की जय हो, Hanuman जी की जय हो, शिव पार्वती की जय हो, याज्ञवल्क्य जी की जय हो, गरुड़ जी की जय हो, काकभुशुंडी जी की जय हो। जय श्री गणेश, जय सिया राम। तो हमने पाठ अभी तक कहाँ तक कर लिया? काकभुशुंडी जी गरुड़ जी को बता रहे हैं अपनी सारी कथा कि कैसे उन्हें कौवे का शरीर मिला, लोमस मुनि के श्राप देने की वजह से उन्हें ये शरीर मिला था कौवे का, और लोमस मुनि ने ही उन्हें बहुत सारे फिर वरदान दिए, क्योंकि उन्हें यह महसूस हुआ, अंदर से ऐसा लगा कि मैंने ये गलत किया है। काकभुशुंडी जी एक बहुत अच्छे भक्त हैं और उनको श्राप दे के मैंने बड़ा गलत काम किया है। तो फिर लोमस मुनि ने उन्हें बहुत सारा आशीर्वाद दिया और वरदान दिया। क्या क्या वरदान दिए थे कि आप श्री राम के भक्त बने, श्री राम की गुण गाथाएं सुने और कहें, और आप, आप जब भी चाहें अपना शरीर छोड़ सकते हैं, आपकी इच्छा के बिना आपकी मृत्यु नहीं होगी। और क्या क्या वरदान दिया, आप कोई भी शरीर धारण कर सकते हैं, जहां पर आप रहेंगे वहां एक योजन तक कोई भी मोह का और माया का वास नहीं हो सकता, वहां पर सिर्फ और सिर्फ हरि कथा होगी। अब आगे करते हैं। जय सिया राम। सुनि मुनि आशीष सुनुमति धीरा, ब्रह्म गिरा भई गगन गंभीरा। एवं मस्तु तव बच मुनि ज्ञानी, यह मम भगत करम मन बानी। हे धीर बुद्धि गरुड़ जी सुनिए, काकभूषुंडी जी बोल रहे हैं अब, कह रहे हे धीर बुद्धि गरुड़ जी सुनिए। मुनि का आशीर्वाद सुनकर आकाश में गंभीर ब्रह्मवाणी हुई कि हे ज्ञानी मुनि, तुम्हारा वचन ऐसा ही हो, सत्य हो। क्योंकि मुनि ने इतने अच्छे आशीर्वाद दिए थे काकभूषुंडी जी को, तो आकाश से ऐसी वाणी हुई कि ऐसा ही हो। यह कर्म मन और वचन से मेरा भक्त है। इसका मतलब आकाश से आकाशवाणी किसने की? स्वयं श्री राम ने आकाशवाणी की कि ये मन कर्म वचन से मेरा भक्त है। कौन? काकभूषुंडी जी। तो भगवान अपने भक्त की रक्षा के लिए हमेशा आते हैं। तो अभी आकाश से भगवान श्री राम स्वयं बोले यह मेरा भक्त है, ऐसा ही हो। सुनी नभ गिरा हर्ष मोहि भयउ, प्रेम मगन सब संशय गयउ। करी बिनती मुनि आयसु पाई, पद सरोज पुनि पुनि सिरु नाई। आकाशवाणी सुनकर मुझे बड़ा हर्ष हुआ, मैं प्रेम में मगन हो गया और मेरा सब संदेह जाता रहा। काकभूषुंडी जी बोल रहे हैं ये बात। तदनंतर मुनि की विनती करके आज्ञा पाकर और उनके चरण कमलों में बार बार सिर नवाकर हर्ष सहित एही आश्रम आयऊं, प्रभु प्रसाद दुर्लभ बर पायऊं। इहाँ बसत मोहि सुनु खग ईसा, बीते कलप सात अरु बीसा। मैं हर्ष सहित इस आश्रम में आया, प्रभु श्री राम जी की कृपा से मैंने दुर्लभ वर पा लिया। कौन से आश्रम में आए थे? मैं हर्ष सहित इस आश्रम में आया, सुमेरु पर्वत पर जहाँ रहते हैं वो। अब सुमेरु पर्वत पर रह रहे हैं ना काकभूषुंडी जी, और गरुड़ जी भी शिव जी की आज्ञा से वहीं पर आए थे श्री राम की कथा सुनने के लिए। तो वहीं की बात बता रहे हैं कि मैं इस आश्रम में बड़े खुशी से आया। हे पक्षीराज, मुझे यहाँ निवास करते सत्ताईस कल्प बीत गए। जय सिया राम। एक कल्प कितना हुआ? चार हजार युगों के बराबर एक कल्प हुआ। और कौन से चार हजार युग? सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग। जब ये चारों हजार बार हो जाते हैं अर्थात चार हजार युग बीत जाते हैं। एक हमारे अकेले कलयुग की आयु चार लाख बत्तीस हजार वर्ष है, तो सोचिए इनका डबल हो गया द्वापर युग, मतलब चार multiply two and three and four, ऐसे सतयुग की आयु हो गई। इस तरह से करके सत्ताईस कल्प बीत गए, यानी कि सत्ताईस मल्टीप्लाई चार हजार युग, इतना टाइम बीत गया कि मैं इस आश्रम में रह रहा हूँ। करूं सदा रघुपति गुण गाना, सादर सुनही विहंग सुजाना। जब जब अवधपुरी रघुबीरा, धरही भगत हित मनुज शरीरा। मैं यहाँ सदा श्री रघुनाथ जी के गुणों का गान किया करता हूँ और चतुर पक्षी उसे आदर पूर्वक सुनते हैं। अयोध्यापुरी में जब जब श्री रघुवीर भक्तों के लिए मनुष्य शरीर धारण करते हैं, तब तब जाई रामपुर रहूं, शिशु लीला बिलोकी सुख लहूं। पुनि उर राखी राम शिशु रूपा, निज आश्रम आवऊं खग भूपा। तब तब मैं जाकर श्री राम जी की नगरी में रहता हूँ और प्रभु की शिशु लीला देखकर सुख प्राप्त करता हूँ। फिर हे पक्षीराज, श्री राम जी के शिशु रूप को हृदय में रखकर मैं अपने आश्रम में आ जाता हूँ। कथा सकल मैं तुम्हें ही सुनाई, काग देह जेहि कारण पाई। कहियूं तात सब प्रसन्न तुम्हारी, राम भक्ति महिमा अति भारी। जिस कारण से मैंने कौवे की देह पाई, वह सारी कथा आपको सुना दी। हे तात, मैंने आपके सब प्रश्नों के उत्तर कहे। आहा, राम भक्ति की बड़ी भारी महिमा है। ताते यह तन मोहि प्रिय भयउ राम पद नेह, निज प्रभु दर्शन पायउ गए सकल संदेह। मुझे अपना यह काक शरीर इसीलिए प्रिय है कि इसमें मुझे श्री राम जी के चरणों का प्रेम प्राप्त हुआ। इसी शरीर से मैंने अपने प्रभु के दर्शन पाए और मेरे सब संदेह जाते रहे, अर्थात दूर हो गए मेरे सभी संदेह। जय सिया राम। मास परायण उनतीसवां विश्राम। भक्ति पक्ष हट करी रहूं, दीन्ही महर्षि साप। मुनि दुर्लभ बर पायऊं, देखहु भजन प्रताप। मैं हट करके भक्ति पक्ष पर अड़ा रहा, जिससे महर्षि लोमश ने मुझे शाप दिया, परंतु उसका फल यह हुआ कि जो मुनियों को भी दुर्लभ है वह वरदान मैंने पाया। कौन सा वरदान पाया? श्री राम की भक्ति का वरदान, जो बड़े बड़े मुनियों को भी नहीं मिलता। भजन का प्रताप तो देखिए, जे असी भक्ति जानी परिहरही, केवल ज्ञान हेतु श्रम करही। ते जड़ काम धेनु गृह त्यागी, खोजत आकु फिरही पाए लागी। जो भक्ति की ऐसी महिमा जानकर भी उसे छोड़ देते हैं और केवल ज्ञान के लिए श्रम करते हैं, वे मूर्ख घर पर खड़ी हुई कामधेनु को छोड़कर दूध के लिए मदार के पेड़ को खोजते फिरते हैं। अर्थात कह रहे हैं कि जिन्हें सिर्फ ज्ञान चाहिए कि ईश्वर कौन है, कैसे हैं, अच्छी बात है ये सब ज्ञान होना, लेकिन जो सिर्फ और सिर्फ ज्ञान के पीछे ही भाग रहा है पर भक्ति नहीं कर रहा, ज्ञान होने के बाद तो भक्ति अपने आप जागृत हो जाती है, पर फिर भी उसकी भक्ति जागृत नहीं हो रही, सिर्फ ज्ञान के पीछे भाग रहा है, तो उनको मूर्ख कहा गया है। उनको कहते हैं कि वो कामधेनु के दूध को छोड़कर जैसे कि मदार के पेड़ को खोजते फिरते हैं, अर्थात पेड़ में से कोई अच्छा दूध थोड़ी निकलता है, खराब दूध निकलता है, वो तो पीने लायक नहीं होता, पर जो दूध हमारे पास गाय से आता है वो पीने लायक होता है। कहते हैं कि भक्ति उसी तरह से है, कामधेनु गाय के दूध की तरह है भक्ति, पर हम ज्ञान को खोजते रहते हैं, भक्ति करते हैं, ज्ञान तो अपने आप भी आ जाता है। जय सिया राम। सुनु खगेश हरि भक्ति बिहाई, जे सुख चाहही आन उपाई। ते सठ महासिंधु बिनु तरनी, पैरी पार चाहही जड़ करनी।
हे पक्षीराज सुनिए, जो लोग श्री हरि की भक्ति को छोड़कर दूसरे उपायों से सुख चाहते हैं वे मूर्ख और जड़ करने वाले अभागे ही बिना ही जहाज के तैरकर महासमुद्र के पार जाना चाहते हैं। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ, अगर हमें एक समुद्र से पार जाना है, मतलब हमारे सामने बहुत सारा पानी है, हमें बिना किश्ती के, बिना किसी समुद्री जहाज के उधर जाना है, हम कहेंगे हमें जहाज की जरूरत नहीं है, हम तो ऐसे पैदल चले जाएंगे, तो क्या होगा, डूब जाएंगे, पार थोड़ी ना होगा। कहते हैं वही बात यहाँ पर कर रहे हैं कि हमें सुख चाहिए पर श्री राम का भजन नहीं चाहिए, श्री राम की भक्ति हमें नहीं करनी, तो सुख कैसे आएगा, सुख आ ही नहीं सकता। तो उसकी उपमा दी गई है किश्ती से या समुद्री जहाज से कि बिना जहाज के हम पार कैसे जाएंगे, तो श्री राम की भक्ति के बिना सुख कैसे आएगा, अर्थात श्री राम की भक्ति के बिना सुख नहीं आ सकता। सुनी भसुंडी के बचन भवानी, बोलेउ गरुड़ हर्षि मृदुबानी, तव प्रसाद प्रभु मम उर्माही, संशय शोक मोह भ्रम नाही। शिव जी कहते हैं, हे भवानी, भुसुंडी के वचन सुनकर गरुड़ जी हर्षित होकर कोमलवाणी से बोले, हे प्रभो, आपके प्रसाद से मेरे हृदय में अब संदेह, शोक, मोह और भ्रम कुछ भी नहीं रह गया। जय सिया राम। अब ये कथा यहाँ पर पूरी हो रही है कि जब गरुड़ जी क्यों आए थे काकभुशुंडि जी के पास, क्योंकि उन्हें मोह हो गया था। कैसा मोह? कि जिन श्री राम को सभी भगवान कहते हैं उनको नागपाश से मैंने मुक्त किया, तो फिर ये भगवान कैसे हो सकते हैं, ऐसा मोह हुआ था। तो गरुड़ जी ब्रह्मा जी के पास गए, ब्रह्मा जी ने उनको शिव जी के पास भेजा, शिव जी ने उनको काकभुशुंडि जी के पास भेजा कि आप श्री राम की कथा सुनिए और अपना मोह दूर कीजिए, वरना आप फंस जाएंगे। तो अब उनका ये मोह दूर हो गया, अब काकभुशुंडि जी की कथा पूर्ण हुई। अब आगे कथा कल करते हैं। जय सिया राम।